तीर्थांकर महावी युनिवस्टी के इतिहास में अंधिता पहली बार अंग्रेजी का चैंपियन चुन लिया गया है सेंटर फॉर टीचिंग लर्निंग एंड डेवलमेंट सीटी एलडी की ओर से वोकेब एडिक्ट्स कुईज 2020 हुई कुईज का आगास दी पिदलन के साथ हुआ ओडिटोरियम में हुई कुईज के फैनल राउंड में अंग्रेजी के मुहावरे विलोम समनार्थी अनेकार थी लोकावैक्ती के बेस पर 18 स्टुडेंट्स के 6 गरूप फैनल को चैनित हुए अंतितार रैपिट फायर के बाद चैंपियंशिप का सहरा वोकैब वॉर्यर्स के सिर पर बन गया वोकैब वॉर्यर्स ने 195 अंग पाकर मास्टर माइंड दूसरे जबकी लिगेसी कीपर को तीसरे पाइदान पर पहुँचा दिया मास्टर माइंड को 180 अंग जबकी लिगेसी कीपर को 125 मिले वो कैब वॉर्यर्स में बिएसी ओनर्स फिजिक्स की सोमिया सिंग, बिटेक के सयद शाहनवाद हुसैन और बिएसी ओनर्स फिजिक्स की ही फवेहा असलम ने साजहरूप से कुईज में ये सित कर दिया कि FOECS में अंग्रेजी के असली धुरंदर वो ही है, उन लेखनी है, OD में फैनल राउंड से पहले सेमी फैनल राउंड में प्रतिभाग्यों के बारा टीमों ने अपनी प्रतिभा आजमाई, सिटी LD के डिरेक्टर डॉक्टर आर एन कृष्णिया ने बताया, वो कैब एडिक् उनिवस्टी के हर कॉलिज में होगी, अन्त में कारवाहक VC प्रोफेसर रगुवी इर सिंग ने बतार मुखे आती थी, सभी विजयताओं को ट्रॉफी और साटिफिकेट प्रदान किये, इस मौके पर एरिस्टार डॉक्टर विबेख रमन के अलावा, CTLD के निदेशक डॉक जैसमीन इस्टिफन, दिलिप वाचने के अलावा, सुकन्या रगुवन्शी, सौम्यासूद, आदिम मौचूद रहे, कुईसका संचालन जैसमीन इस्टिफन ने किया, कुईसका सेकिंड प्राइज, FOECS की दिया शर्मा, साक्षी नीलम, सैनीतो, वहीं थर्ड प्राइज, B CSC, मैथ की, तूबा नूर, मांसी चौदरी और अमित कुमार की जोली में गया, कुईसके फाइनल में, स्पेलिंग B, वन थर्ड सब्स्टिट्यूशन, इडियम्स और रैपिट फायर जैसे राउंड्स हुए, जिसके अधार पर टॉप थरी का चैन हुआ, गौर तलब है कि रैपिट फायर में एक मिनट में दस सवालों के जबाब पूछे गए, रैपिट फायर के दोरान तीन समनार थी, तीन एकार थी, दो परियावाची और दो मुहावरे पूछे गए, उन लेखनी हैं, पहले राउंड में 486 चात्राइं चैनीत हुए, स्क्रिंग राउंड 8 फ इवेंड्स स्टुडेंट्स को फ्यूचर के निये तयार करते हैं, हाड वर्क और कम्यूनिकेशन स्किल्स आज के युग में बहुत ही जरूरी स्किल्स है, जिस छात्र के पास ये दोनों हैं, उसे सफल होने से कोई नहीं रोब सकता है, पढ़ाई सिर्फ क्लासरूम में ही अपने आसपास की चीजों को देख और समशकर भी की जा सकती है, FOECS के निदेशक प्रोवीसी आर के दिवेदी बोले, CTLD की स्थापना का उदेशे ये ही था कि छात्रों को बेहतर भविशे के निये तयार किया जाए, बेहतर कम्यूनिकेशन स्किल्स आपको बेहतर जॉप् सर्विसेज में आने के लिए मदद देता है, साथी साथ रिकूरूटर्स और ट्रेनर्स का भी यही मानना है कि आज के समय में कॉन्फिडेंस और कम्यूनिकेशन स्किल्स से प्लेस्मेंट के दोरां सबसे पहले देखी जाती है that's a wonderful event with us all congratulate i'm a firm believer that learning happens more outside the classroom, does it prove or not? yes sir, it does prove, right? that means you all guys have to think of learning beyond your classroom and events of this kind are the prime example of great learning instruments I must congratulate not only the winners but the participants also for having so much of interest reason being your sheer presence here indicates that you are the one who is interested in your own self you are the one who has a yearning to learn you are the one who is self-conscious how learning happens about having thought of that there is an event going on a good number of people don't even bother about it so that indicates that your environmental awareness that you are aware of what's going around it large number of people may be aware but they don't care about it so you are the one who has taken initiative to take part into it and to be a participant into it now that's a good example of a good learner and I can vouch that if you continue this kind of habit you would be far more lifelong better learner than just sitting back somewhere else chit-chatting gossiping and spending and rather wasting your time somewhere else all right and I'm going to be